अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो जिस टॉपिक को कवर कर रही है वो है principle of deformation of paths. तो सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा कि principle of deformation of paths क्या है। उसके बाद ये जो रिलेशन टू गिवन है इसको मैं इसकी Demonstration दूंगा कि ये रिज़ल्ट कैसे अचीव होता है। तो हमारे पास बेसिकली दो कंटूर्स हैं, C one and C two, जो दोनों हैं वो पॉजिटिवली ओरिएंटेड हैं, क्लोज ये कंटूर्स हैं, यानी कि क्लोज लूप के लिए ये हम रिजल्ट यूज़ करते हैं। सी वन जो है वो completely lies inside the contour C two as shown in the figure. C two बड़ी कंटूर है और सी वन जो है वो इसके इनसाइड लाई कर रही है। नेक्स्ट हमारे पास एक फंक्शन है एफ जो कि एनालिटिक है in the close region consisting of these contours and all the points between them. तो फिर क्या होगा कि जो C2 के अलॉन्ग जो एफ ऑफ z का इंटीग्रल होगा वो किसके इक्वल होगा, contour integral along C1, यानी कि दोनों का आंसर सेम आएगा। इस क्रॉलरी को कहते हैं the principle of deformation of paths. और ये किसके लिए वैलिड है, क्लोज लूप के लिए, जिसमें हमारे पास अगर कोई पॉइंट है जिसके ऊपर फंक्शन एनालिटिक जो है वो एनालिटिक नहीं है, तो वो पॉइंट जो है वो आप उसके गिर्द आप एक कंटूर ड्रॉ कर लें किसी भी किसी भी आप रेडियस की, और उसके ऊपर principle of deformation of path लगाएं और उसका आप उसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ नोट कर लें कि जो कंटूर की डायरेक्शन हम पॉजिटिव मानते हैं अगर वो काउंटर क्लॉकवाइज यानी कि एंटी क्लॉकवाइज हो, जिस तरह यहाँ पे ये दोनों कंटूर्स काउंटर क्लॉकवाइज दी गई हैं, तो it's mean इनकी डायरेक्शन पॉजिटिव है। ये जो रिजल्ट टू है इसकी Demonstration दूंगा कि रिजल्ट कैसे अचीव होता है। तो उसके लिए मैं जो ये फिगर है इसमें एडिशनल पाथ्स ड्रॉ करूंगा और इससे जो फिगर है वो लेफ़्ट और राइट लूप में डिवाइड हो जाएगी। तो ये मैं लेफ़्ट लूप इसको गैमा एल से मैंने नोट कर दिया, ये इसकी डायरेक्शन है। ये मैंने एक additional path C L one लगाया, ये एडिशनल पाथ है सी एल टू। तो ये अब हमारे पास लेफ़्ट लूप बन रहा है जिसको मैं रेड, इसकी बाउंड्री मैंने रेड कर दी है और इसको मैं अब कलर्ड कर देता हूँ पर्पल। तो ये हमारे पास सारा अब लेफ़्ट लूप आ गया है और इसके ऊपर फंक्शन जो है वो एनालिटिक है। और अगर फंक्शन एनालिटिक हो किसी भी पाथ के ऊपर तो उसके अलॉन्ग जो, जो उसके कंटूर इंटीग्रल होता है वो इक्वल टू ज़ीरो होता है। तो इसका मतलब है integral along gamma L f of z d z plus contour integral along C L one f of z d z plus contour along C L, और जो फोर्थ में है वो है सी एल टू। इन चारों इंटीग्रल का सम जो है वो इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। मैं राइट लूप ड्रॉ करता हूँ। तो राइट लूप जो है वो हम इसके लिए इसको इसकी ये डायरेक्शन ले लेते हैं, गैमा आर से इसको डिनोट करते हैं। ये हम एक एडिशनल पाथ लगा रहे हैं, इसको लिखेंगे सी आर टू और इसकी डायरेक्शन ये आ गई, this is denoted by C R, और ये जो एडिशनल जो पाथ है उसको हम लिखेंगे सी आर वन। तो अब इसकी बाउंड्री को अगेन मैं रेड कर देता हूँ। ये हमारे पास राइट जो है वो लूप आ गया, इसको भी कलर्ड कर देंगे। अगेन इस ये जो पाथ है या ये जो लूप है इस पे फंक्शन जो है वो एनालिटिक है, और सिमिलरली इन चारों के लॉन्ग जो हम इंटीग्रल लेंगे तो फंक्शन का इंटीग्रल जो है वो इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा। तो ये चारों इंटीग्रल का हमने सम इक्वल टू ज़ीरो लिख लिया। ये लेफ़्ट लूप के लिए था और इसी तरह ये राइट लूप के लिए। तो अब ये जो दोनों लेफ़्ट और राइट लूप के लिए जो आइडेंटिटीज़ आई हैं इन दोनों को हम सम करेंगे। सम करने से हमारे पास कुछ इस तरह का रिलेशन आ जाएगा। ओके, अब हम दोबारा दोनों लूप्स को स्टडी करते हैं। जो सी एल टू है और जो सी आर टू है ये बेसिकली सेम पाथ है, लेकिन इनकी डायरेक्शन अपोजिट है, जैसा कि आप फिगर में भी देख सकते हैं। इसी तरह जो सी एल वन है और जो सी आर वन है ये भी सेम पाथ है, लेकिन इनकी डायरेक्शन अपोजिट है। अब इस सिचुएशन को हम यूज़ करते हैं। सो, तो integral along C L one जो है वो बेसिकली इक्वल टू होगा integral along C R one, लेकिन डायरेक्शन जो है वो क्योंकि दोनों के अपोजिट है इसलिए एक साइड पे हम माइनस लगा देंगे। सिमिलरली जो integral along C L two होगा वो इक्वल टू होगा minus integral along C R two. तो अब इस फैक्ट को हम यूज़ करते हैं। जब हमने आइडेंटिटीज़ को ऐड किया था तो हमारे पास इंटीग्रल्स आ गए थे, इसकी जगह सी आर वन के जो इंटीग्रल इसके अलावा हम minus C L one f of z d z लगा देंगे, और सी एल जो सी आर टू है इसकी जगह minus C L two f of z d z निकाल लगा देंगे।
तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। इसी तरह ये टर्म ये टर्म से कैंसिल, तो हमारे पास चार इंटीग्रल्स बच जाएंगे। इनको आप हम लिख लेते हैं। तो एक हमारे पास इंटीग्रल है गैमा एल वाला, दूसरा है C L f of z d z, number three पे है gamma r f of z d z, और फोर्थ वन जो है वो है C r f of z d z. अब ये जो गैमा गैमा एल और गैमा आर हैं, ये हमारे पास सी टू जो कंटूर है वो बन रही है और इसकी डायरेक्शन जो है वो यहाँ पे काउंटर क्लॉक वाइज है, जबकि सी एल सी आर टू है ये हमारे पास सी वन बन रहे हैं, लेकिन इनकी डायरेक्शन जो है वो क्लॉक वाइज है, तो इसलिए इनके इंटीग्रल के साथ हमारे पास नेगेटिव साइन आ जाएगा। तो सी एल और सी आर को हम लिख लेंगे C integral along C two f of z d z, ये माइनस क्योंकि सी एल और सी आर की जो है वो लूप जो बन रहा था उसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज थी, इसलिए यहाँ पे माइनस आ गया। तो इस माइनस वाले फैक्टर को जब हम राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास वही रिलेशन जो टू था प्रिंसिपल ऑफ डिफॉर्मेशन वाला वो आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.